तुम बिश्वास ने करोगी कि कैसे एक embarrassing fight, million dollar idea और new tube का नया sensation बना देता है इस anime का नाम है viral hit जो Korean Manua का adaptation है जो कि Spring Season 2024 में release हुआ है और finally Manua को इज़त मिलने लग गया ये story एक unexpected viral video और उसके consequences के बारे में है जहां Shimura को तब बहुत से challenges face करता है और ये journey start नहीं से हुए तो Shimura हमेशा की तरफ स्कूल में bully होने के बाद जब घर लोट रहा होता है तो एक bully उसके साथ घर पे आता है जिसका नाम है Kaneko Toru Shimura Kaneko के लिए ramen बनाता है और उसकी तरफ बले के जा रहा होता है जो accidentally ramen को Kaneko के उपर गिरा दोता हूँ जिससे दोना एक pathetic fight में involved हो जाता है और ये fight stream हो रहा होता है और ये बात उन दोनों को तब पता चलता है जब ये दोनों viral हो जाता है इसके बाद इस वीडियो की earning दे कि Shimura इंस्पार हो जाता है कि और content बनाएगा क्योंकि new group फे fame और पैसा दोना और इसके लिए Shimura जिस बंदे से fight करा था Kaneko दोनों टीमाद करते है to become ultimate underdog streaming duo और Shimura के content का team होता है बुलिज से fight करना तुमको क्या लगता है कि Shimura माकेन और उसके जैसे बुलिज को take down कर पाएगा या फिर किसी ऐसे चैलेंज को सामना कर पायागा जिसको यह पार नहीं कर सकते यह story high school student जो बुलिज है उनके near surrounding रहेगा क्योंकि मार तो नहीं को खाना है वाइरल ही 10 में एक perfect flow में चलता है with intense fight जिससे इस story को समझने में कोई problem नहीं हो और story काफी simple है लेकिन eye catching भी है एक छोटा सा character इंट्रो कर लेते जो story समझने में हैं काफी help कर सकता character के बारे में बात करने इस पहले एक बात बता दू कि इन characters के दो दो नाम है एक English version एक Japanese version तो मैं Japanese version नहीं बताऊँगा लेकिन साथ में English नाम mention कर दूँगा जिससे कोई problem create नहीं होगा एनिमे देखते टाइम सबसे पहले main character है Shimura Kota जो कि high school student के साथ साथ नय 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 नियोट्यूबर बना है और टाइकॉंडो की practice कर रहा है इंडिरेक्टी और second character है Shimura की crush Asamya Kaoh जो कि high school student है और cashier का काम करती है कैफे में तो हाँ अगला character हमारा camera man ही है जिसका नाम है Kaneko Toru जो कि high school student है और Shimura का camera man और हमारा fourth character है Shimura की जूनियर और एडिटर याशियो आकी high school student और professional video editor और यह last character Shimura का master है इंडिरेक्टी और इस character बारे में बहुत से कम detail है लेकिन जितना भी है काफी है दोके और यह इसका real name नहीं है और यह expert है Mixed Martial Arts का जिसका मतलब है तिंग से लेकित तांग का सब कुछ खाता है चाहे हो judo हो karate हो boxing हो हर एक चीज आता है तो अब बात करता है animation गा इस anime का genre action है तो action का time पर animation कैसा है तो बाज सब बिल्कुल clean cat animation है BFX के साथ मिलके जो combination बनाता है कि मज़ा जाता है और इस आग में घे डालने का काम करता anime का sound है जो fight के time पर और जदा curiosity create करता है कि कौन किसको पीड़े है इस anime का opening बहुत जदा energetic है लेकिन किसी के अंदर के आग को हवा देने के लिए काफी है और बात करें इसके ending theme का episode ending पे बिल्कुल perfect fit होता है अपने humor और intense fight को blend करने की वज़े से viral hit action comedy genre पे properly stand out करता है इस anime का एक unique storytelling है और काफी ज़्यादा engaging character से मुझे लगता कि इस anime को देखते time कोई बोर होने वाला है और इस anime का सबसे अच्छा बात यह लगता है कि इसमें main character का personality wise growth काफी अच्छा हुआ कहाँ एक time के bully होता था अब bully को bully कर गया और overall देखा जा तो यह perfect anime है इस anime को देख सकते हो Shimura की story एक inspiring journey है जो दोस्ती determination और survival की theme को effectively portray करते है अगर social media की नखली fight सो बोर हो चुके है तो जाकर इस anime को देखो यार एक बार और यह must watch anime है अगर वीडियो को like और चैनल को subscribe नहीं किया है तो big boss माफ नहीं करेंगे और हाँ comment करके बताओ कि वीडियो कैसे लगा और मिलता हूं next video में तब तक के लिए peace out